पहुंच चुके हैं अलमोडा जिले के साल्ट विकास खंट से आठ किलमेटर की दूरी पार और कहीं पानी है तो कहीं नल सुका है ऐसा हमारे यहां हो रहा है रात भी ओ दिन में भी पानी के लिए जाते हैं और क्या कत्व पानी की बहुत परेशानी है में आप देख रहे हैं उत्राखन का लोगपुरे डीचन चैनल न्यू 31 आ न्यू 31 की टीम पहुंची है साल्ट विकास खंट से महज 8 किलोमेटर की दूरी पर सकरखोला गाउं में ये सकरखोला गाउं में सरकार ने जनलीगम विभाग ने हर घन नल हर घर जल के connection जो हैं भले ही यहां किये हो लेकिन ग्रामिंड मैं अपने कैमरेमेंन से कहुंगा कि आपको वो गाउं दिखाएंगे, वो गाउं की तस्वीर दिखाएंगे, जो गाउं है सकर खोला गाउं. यहाँ इस गाउं में 54 परिवार रहते हैं, अब 54 परिवार से महाज, 22 परिवारों को ही हर घर नल योजना का लाम मिल रहा है. बले ही सरकार वादा कर रही हो कि परतेग परिवार के घर तक जल पहुँचे लेकिन यहां के ग्रामिन उस योजना से अच्छूते रह गए हैं वंचित हैं यू कहें सरकार की योजना यहां तक अभी नहीं पहुंची है सरकार वादे तो कर रही है कि हमारी योजना कारगर साबित हो गई है और फिर भी ग्रामिनों में जो है जस्तान के पती भारी आक्रोस है पहुँच चुके हैं अलवोडा जिले के सल्ट विकास पंड से आठ कीलमेटर की दूरी पर सकरगोला गाओ में यहां जो हैं ग्रामिन सरकार तो भले ही हर घर जल का वादा कर रही है पर यहां के じरामेन इसे जानते हैं क्या है उनकी के पूरी कहानी , और अपने बाल बच्चे को भी नहीं ठीक धंग से देख पाते हैं, हमारे यहां पर तीन चाल ठेकेदार आये हैं, लेकिन उन्हें नहीं काम किया है, और हम पानी के लिए इतने घुझाए हैं कि यार हमें पानी मिलेगा, पानी मिलेगा लेकिन तीन साल से हमें आश्वासन दि कि योजना लगी है कब से लगी और कितने साल से आप से आप पेजल चलने टेश्प ये जब से घर कर लाई तो तब से ही हमारे गाव में काम तो शुरू हुआ लेकिन काम ठीक से नहीं हुआ इसलिए परिशानी काफी खानी पढ़ती है हमारे जासे दिन में क्या दिकत बनी moट की सिवात काुट 5 Всё बश्कीर 맞़ा है लेकिल के अदिकारियों學 में यह उनकी सुरूँ नहीं हुई लेकिन क्रねं करेंगे उनकी वो रूज बोला है उन्होंने उनकिया कुछ नहीं तो रहती है अधिकारियों से क्या आशष क्या मिला ज़ल लिप मीलi है उन्हों पूछ अपने आप जेल रहे हैं कब से हो रही हैं कैसे मैनेज कर रहे हैं। होता ही नहीं हो ते ह्ना है कि हमारे जो है प्याजल बले इस प्रिवार यहां रहते हो और सरकार जो हर घंट यह tax ale जल देने का वादा कर रही है। लेकिन अभी भी जो जो है योज्णा से वंचित हैं। इसलशाम ग्रामिडों के साफ़ तरह से कहना है Gkick हमारी मांगहीं नहीं सुनी गई। हम तैसीर των कारेले में जो है विवाक एकलम नाज़े करेंगे। इसमें लिएंगर ग्रामिन में काफी नराजगी है और ग्रामिन कहरे धिन नालें. तो ग्रामिन को पैजाल किल्रड़ आ रहे हैं, या कप AWS सो टो टोपाई? तेखे हमें अभी ग्रामिनों से ये कुछ परापता फिकायद पराफत हुई है कि कि पानी ठीक से चल नहीं पा रहा है गाहूं मैं मैं बताना चाहूंगा कि शकर घोला जो ग्राम है इसको कोटेश्वर शर्शिखाल पंपिंग पे जली हो जना जिसका निर्मान लगबक साथ साथ साल पूरू हुआ था उसके अंतरगत इस ग्राम को संभिलित किया गया था जलजीवन मिशन में यह ग्राम जलसंस्थान को अवंटित है इसमें टैंक तक का जो आपूर्ती की जाती है वो कोटेश्वर शर्शिखाल के टैंक से की जाती है तो इसकी भी हम एक बार जांच करा रहे हैं कि उस क्या कोई ऐसी दिक्कत शर्शिखाल टैंक से तो नहीं है जि ज़िए उसमें ऐसा कोई दिक्कत होती है तो उसको हम शेगरी ठीक करवा देंगे और गाउं के अंदर का जो मामला है अगर गाउं के अंदर को इत परिशानी है तो उसके लिए जलसंस्थान को क्योंकि यह आवलंटित है ग्राम तो इसके बारे में वह आपको ज्यादा आपके दौरा हमें स्पाइब प्राप्त होती है और ग्राम जो जो पाइप खोदनी की के वेज़ेजर रास्तों में जो दिक्कत आ रही है उसके लिए मैं बताना चाओंगा कि वहां पर जो हमारा फेसटू का कारये गतिमान है जिसकी बाइसे चुकि वह पाइप ट्रेंचिस में डाल जाते हैं उसके लिए खुदाई क्या वश्यक्ता होती है तो उससे थोड़ा सा प्रॉलम जो है अल्प काली समश्या होती है उसको हम लोग कोशिश कर रहें कि सीख्र से सीख्र पूरा करा दें ताकि वह समश्या जाए दिनों तक ना रहें और मैं उस समंध में अपने करने श्विंता को निर्देश भी कर देगी ठेकेदार को साथ में लेते हो उसको सीख्र सीख्र कारे पूरा करा दें ताकि वहाँ पर जो यह ग्रामिडों को दिक्कत हो रही है वह ततकाल उससे उन्हें रहात मिले तो जल्द निगम और जस्तान विभा सब्सक्राइब